नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। थोड़ी सी लेट है फिर भी देर आए दुरुस्त आए। तो आज की इस क्लास में फिर आज हम कुछ और अच्छे कंसेप्ट्स की बात करेंगे। तो पहले मैं आपको कंसेप्ट्स बता दूं कि आज हम जिन कंसेप्ट्स की बात करेंगे उसमें एक है विथ अ व्यू टू। अगर किसी सेंटेंस में विथ अ व्यू टू आ जाए, विथ अ व्यू टू, या फिर सेंटेंस में आ जाए look forwarded to, look forwarded to, with a view to, look forwarded to, या फिर आ जाए टेकन टू, टेकन टू, या फिर आ जाए एडिक्टेड टू, एडिक्टेड टू, या फिर आ जाए अकस्टम्ड टू, अकस्टम्ड टू, या फिर आ जाए taken to, addicted to, look with a view to, जिसका अर्थ होता है इस दृष्टिकोण के साथ, लुक फॉरवर्डेड टू मतलब किसी काम को करने का मन बनाना, टेकन टू किसी आदत में पड़ा हुआ, एडिक्टेड टू आदि होना, और अकस्टम्ड टू अभ्यस्त होना। अगर ये इनमें से कोई भी आपको दिखे फ्रेज और उसके बाद आपको यूज़ करनी हो वर्ब, तो याद रखना इसके बाद जो वर्ब आएगी वो जीरंड के रूप में होगी। इट मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का यूज़ होगा। ये हमारा आज का एक कॉन्सेप्ट है। क्या है? With a view to, look forwarded to, taken to, addicted to, accustomed to. इनके बाद जब भी किसी वर्ब का यूज़ करना होगा तो ये वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगी, जिसको हम बोलते हैं जीरंड। और जीरंड को हम वर्बल नाउन भी कहते हैं, क्योंकि होती तो वर्ब है लेकिन ये नाउन की तरह काम करती है, इसलिए हम इसको वर्बल नाउन भी कहते हैं। इसका एक और नाम है वर्बल नाउन। वर्बल नाउन और जीरंड एक ही चीज़ है, होती वर्ब है, नाउन की तरह काम करेगी तो उसको हम वर्बल नाउन भी कहेंगे, उसको हम जीरंड भी कहेंगे। याद क्या रखना है, अगर किसी सेंटेंस में विथ अ व्यू टू आ जाए, लुक फॉरवर्डेड टू आ जाए, टेकन टू आ जाए, एडिक्टेड टू आ जाए या अकस्टम्ड टू आ जाए, तो आपको जीरंड का यूज़ करना है, यानी कि आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना है। तो कुछ सेंटेंसेस अपन देख लेते हैं बनाकर कैसे इनका यूज़ होगा। जैसे मान लीजिए कि अपने पास एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि PM, PM has made, PM has made a lot of, lot of plans PM has made a lot of plans with a view to, with a view to improve, improve the condition of the condition of the poor farmer, the poor farmer. ये सेंटेंस द पुअर फार्मर और नो एरर, इसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ एन ई। अब मान लो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट, ये है सेंटेंस का डी पार्ट और ये है सेंटेंस का ई पार्ट। अब अपन से पूछा जाए कि सेंटेंस में एरर क्या है, तो अपन देखेंगे यहाँ पर आ रहा है विथ अ व्यू टू, और विथ अ व्यू टू जब भी आता है तो उसके बाद अगर कोई वर्ब आती है तो फिर वो जीरंड के रूप में होनी चाहिए। It means यहाँ पर इम्प्रूव नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था इम्प्रूविंग, क्योंकि विथ अ व्यू टू के बाद अगर कोई वर्ब आएगी तो वो जीरंड के रूप में होगी, अर्थात वर्ब की फर्स्ट फॉर्म I N G होगी। तो यहाँ सेंटेंस के सी पार्ट में एरर है। इसी तरह का मान लो कि दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास कि I am, I am looking forward, I am looking forward, I am looking forward to attend, to attend your birthday party, your birthday party. I am looking forward to attend your birthday party और एन ई इसका अर्थ भी है नो एरर। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये फिर नो एरर। अब हमने देखा कि यहाँ पर क्या आ रहा है, लुकिंग फॉरवर्ड हो या लुक फॉरवर्ड हो, एक ही बात है, ये वाला कंसेप्ट लुक फॉरवर्ड या लुकिंग फॉरवर्ड के बाद फॉरवर्डेड टू के बाद ये पूरा ही है, टू भी इसके साथ है, इसके बाद भी अगर कोई वर्ब आएगी तो वो जीरंड के रूप में होगी। इसका मतलब ये अटेंड नहीं होगा, इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे अटेंडिंग। अटेंडिंग यहाँ पर करेक्ट है, अटेंड यहाँ पर गलत है। इसका मतलब यहाँ पर फिर सेंटेंस के जो है सी पार्ट में एरर है, सॉरी बी पार्ट में एरर है। लुक फॉरवर्डेड टू के बाद जीरंड का यूज़ होना चाहिए तो अटेंड नहीं अटेंडिंग का यूज़ होना चाहिए। इसी तरह दूसरा तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, my friend is, my friend is addicted to, addicted to drink, addicted to drink these days, these days. अब यहाँ पर सेंटेंस में है नो एरर। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट और ये सेंटेंस का है सी पार्ट और यहाँ पर है डी। अब अपने को देखना कि एरर क्या है, तो हमने देखा यहाँ पर एडिक्टेड टू आ रहा है और एडिक्टेड टू के बाद जीरंड का यूज़ होना चाहिए, तो यहाँ पर ड्रिंक का यूज़ गलत होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए, ड्रिंकिंग होना चाहिए, तो तब ये जाकर ये सही होगा, क्योंकि एडिक्टेड टू के बाद भी क्या होता है, जीरंड का यूज़ होता है। इसी तरह हम एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। I am, I am accustomed to, accustomed to face difficulties, difficulties, ठीक है, ये सेंटेंस है। अब इसमें नो एरर, ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट डी। तो अकस्टम्ड टू के बाद, अकस्टम्ड, अकस्टम्ड टू के बाद भी जीरंड का यूज़ होना चाहिए, तो यहाँ पर फेस गलत है, यहाँ पर क्या होना चाहिए, फेसिंग होना चाहिए। तो सेंटेंस के सी पार्ट में एरर है। तो इस तरह से दोस्तों ये जो कंसेप्ट है with a view to, look forwarded to, taken to, addicted to, accustomed to, इसके बाद अगर सेंटेंस में कोई वर्ब आएगी तो वो जीरंड के रूप में होनी चाहिए। <clears throat> एक कंसेप्ट और देख लेते हैं अपन इसी टाइप का। यहाँ पर, यहाँ पर अगला कंसेप्ट क्या है, अगला concept, concept number two. Concept number two है कि अगर किसी सेंटेंस में it is no good, it is no good ये दिया गया हो, या it is no use, it is no use ये दिया गया हो, तो इसके बाद भी अगर कोई वर्ब आएगी तो वो जीरंड के रूप में होती है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी के रूप में यहाँ पर होगा ये। तो इसको अपन एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लो ये सेंटेंस है, क्या सेंटेंस है कि it is no good, it is no good weep for, for departured souls, departured souls कि जो लोग मर चुके हैं उनके लिए रोना अच्छी बात नहीं है। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट और ये है डी। अब हमने देखा यहाँ पर it is no good आ रहा है और इट इज़ नो गुड के बाद अगर कोई वर्ब आएगी तो जीरंड के रूप में होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये वीप वर्ब आ रही है तो ये जीरंड के रूप में होनी चाहिए, यानी कि ये होना चाहिए weeping. It is no good weeping for departed souls. इसी तरह का दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं अपन यहाँ पर कि ये लिखा जाए it is, it is no use, it is no use cry over, cry over your loss, it is no good cry over your loss. और ये सेंटेंस, अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये सेंटेंस का हो गया सी पार्ट और ये हो गया नो एरर। तो हमने देखा यहाँ पर आ रहा है it is no use, it is no use आता है, उसके बाद वर्ब आती है तो वो जीरंड के रूप में होती है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्राई नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए क्राइंग। ये है कंसेप्ट नंबर हमारा आज का दूसरा। It is no good, it is no use के बाद भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना है, जीरंड का यूज़ करना है, तो ये सेंटेंस सही होगा, अदरवाइज ये गलत होगा। चलिए देखते हैं अगला कॉन्सेप्ट, आज का तीसरा कॉन्सेप्ट। तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है हमारा, उसको देख लेते हैं। तीसरा कॉन्सेप्ट, यहाँ पर हम तीसरे कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। अब रूल हमारा ये है कि अगर सेंटेंस में अवॉइड या फिर सेंटेंस में मिले आपको पोस्टपोन, पोस्टपोन, अवॉइड, या सेंटेंस में आपको मिले डिसलाइक, या सेंटेंस में आपको मिले वर्थ, या सेंटेंस में आपको मिले डिनाई, या फिर सेंटेंस में आपको मिले प्रेफर, प्रेफर, तो इन सब के बाद भी अगर आपको वर्ब की ज़रूरत है तो फिर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना चाहिए। आज सारे जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ वो हमारे हैं जीरंड के ऊपर, और जीरंड होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। सारे कॉन्सेप्ट आज मैं इसी के ऊपर बता रहा हूँ आपको, जीरंड के ऊपर, कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी जो नाउन की तरह काम करती है उसको हम जीरंड कहते हैं। तो अगर सेंटेंस में अवॉइड है या पोस्टपोन है या डिसलाइक है या वर्थ है, डिनाई है, प्रेफर है, तो इसके बाद भी आपको अगर वर्ब की ज़रूरत पड़ेगी तो वो जीरंड के रूप में होनी चाहिए। इसको भी अपन एग्जाम्पल से समझते हैं कैसे। <clears throat> मान लो कि हमारे पास ये सेंटेंस है कि you should, you should avoid, you should avoid play on the road, play on the road, you should avoid play on the road. आपको रोड पर खेलने के लिए अवॉइड करना चाहिए, आपको रोड पर नहीं खेलना चाहिए। तो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये डी। अब हमने देखा है यहाँ पर है अवॉइड, और अवॉइड के बाद अगर कोई वर्ब आएगी तो जीरंड के रूप में होगी, तो यहाँ पर प्ले नहीं होगा। अब की बार क्या लिखा जाएगा, यहाँ पर होगा you should avoid play on the road. Play on the road के बदले you should avoid playing on the road. इसी तरह दूसरा क्वेश्चन ये है कि ही डिनाइड, ही डिनाइड, डिनाई की second form, he denied call me, उसने मुझे कॉल करने से इनकार कर दिया। तो डिनाई के बाद फिर यहाँ पर वर्ब है, तो यहाँ पर ये कॉल नहीं हो सकता, यहाँ पर ये क्या होगा, यहाँ पर ये होना चाहिए calling, he denied calling me. ठीक है दोस्तों, और एक कॉन्सेप्ट की बात करें, अगला कॉन्सेप्ट है इसका कि फो प्रीपोजिशन। अगर किसी सेंटेंस में कोई प्रीपोजिशन आ रहा है और प्रीपोजिशन के बाद अगर यहाँ पर कोई वर्ब है तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी ही होगा। अगर कोई वर्ब है तो फिर वो जीरंड ही होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी ही होगा। ये हमारा अगला कॉन्सेप्ट है। तो इस कॉन्सेप्ट पर भी हम एक दो क्वेश्चन बना के देख लेते हैं। जैसे she is, question ये है कि she is good at, she is good at dance, she is good at dance. अब एट प्रीपोजिशन है तो ये डांस नहीं हो सकता, ये क्या होना चाहिए, she is good at dancing, ये होना चाहिए। और क्या हो सकता है, जैसे I am, I am sorry, I am sorry for call you, call you so early, I am sorry for call you so early. तो यहाँ पर फॉर प्रीपोजिशन है तो फिर ये कॉल नहीं हो सकता, तो यहाँ पर होना चाहिए जीरंड और ये होगा कॉलिंग। तो दोस्तों ये थे कुछ आज मोस्ट इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट, और आज की क्लास यहीं पे ख़त्म करेंगे। छोटी एंड शॉर्ट एंड स्वीट, इन इस क्लास का नाम मैंने रखा है short but sweet, short but sweet class. तो शॉर्ट बट स्वीट क्लास का आनंद आप लेते रहें। छोटी-छोटी क्लासेस हैं ये और छोटे-छोटे ये कॉन्सेप्ट्स हैं। इन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स को सीखकर आप बड़ी से बड़ी सफलता को प्राप्त करेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, आप जितने भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं उन ग्रुप में शेयर करें, डेफिनेटली सबको फ़ायदा होगा। आगे आने वाली परीक्षा, ये सिर्फ एयरफोर्स के लिए नहीं कह सकते हम, आगे आगे अगर आप एसएससी का पेपर देते हो, बैंक का पेपर देते हो, एनडीए का पेपर होगा, नेवी का पेपर होगा, किसी भी प्रकार के एग्ज़ाम देते हो और उसमें इंग्लिश ग्रामर है तो उस उन्हीं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए क्लास बेनिफिशियल रहेगी। तो जुड़े रहें और दोस्तों के बीच शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।